भागते रहो अपने लक्ष्य के पीछे, क्योंकि आज नहीं तो और कभी करेंगे लोग गौर कभी, लगे रहो बस रुकना मत, आएगा तुम्हारा दौर कभी। नमस्कार दोस्तों, welcome to Being DOCTOR. तो दोस्तों मेरी तरफ से सबसे पहले आप सभी को RPVT 2020 परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेरी तरफ से आप सभी को ऑल द वेरी बेस्ट। दोस्तों इस कोरोना के सिचुएशन में भी, इस कोरोना के सिचुएशन में भी आप सभी अपनी परीक्षा देने जा रहे हैं, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने जा रहे हैं। ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है दोस्तों, आप अपने आप में बहुत बड़े वॉरियर्स हो। तो मेरी तरफ से आप सभी को सबसे पहले बहुत बहुत शुभकामनाएं RPVT के लिए। तो दोस्तों अब आप सभी जानते हैं सिर्फ एक दिन की दूरी पर है आपकी परीक्षा, सिर्फ एक कदम की दूरी पर है आप अपने सिलेक्शन की तरफ। तो इस एक दिन के दौरान आपको किस प्रकार की स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए, किस प्रकार से आपको अपनी तैयारी करनी है इस एक दिन में, वो इस वीडियो में मैं चर्चा करूंगा। मैंने भी यही स्ट्रेटजी फॉलो की थी इस दिन, जिससे मुझे निश्चित रूप से फ़ायदा हुआ था और आप सभी को भी निश्चित रूप से फ़ायदा होगा। तो इस वीडियो में इस पर चर्चा करेंगे दोस्तों, क्योंकि ये जो आखिरी दिन बचा है इसमें की गई तैयारी अपने आप में बहुत अहमियत रखती है दोस्तों, अपने सिलेक्शन में बहुत अहमियत रखती है। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, वीडियो पसंद आ जाए लाइक कर देना और इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों को भी। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपने वीडियो को। तो दोस्तों इस वीडियो के दौरान मैं आपको देने वाला हूँ कुछ ऐसी पांच टिप्स जो आपको फॉलो करनी है इस लास्ट दिन में। तो टिप नंबर वन यानी स्ट्रेटेजी नंबर वन पर आ जाते हैं। तो पहली स्ट्रेटेजी है कि आपको अपना फोकस करना है रिवीजन पर, है ना। बिना किसी नए टॉपिक को उठाए हुए आपको अपना रिवीजन करना है दोस्तों। जो भी आपने अब तक जितना पढ़ लिया है उसका रिवाइज ही करो दोस्तों, कोई भी नई चीज़ मत उठाइए बिल्कुल भी। और जो रिवीजन पर फोकस कीजिए, फॉर्मूला देखिए फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, और जो रिएक्शन देखिए, नेम रिएक्शन फटाफट से, और जो बायोलॉजी में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने अगर लगाए हैं तो जल्दी से उसका रिवाइज कीजिए अच्छे से, ऊपर ऊपर से डायग्राम देखिए सारे के सारे। बस ये रिवीजन पर फोकस करना है बिना किसी नए टॉपिक को छेड़े हुए। अब आ जाते हैं अपने टिप नंबर सेकंड पर। टिप नंबर सेकंड है दोस्तों, टिप नंबर सेकंड में यही है कि दोस्तों आपको जो है अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर आप देख सकते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाइए दोस्तों। मैंने अपने अब TELEGRAM channel पर भी अपलोड कर दिए, वहाँ से डाउनलोड कीजिए। 2019 का भी अपलोड कर दिया आंसर की के साथ, 2018 का भी आंसर की के साथ मैंने अपलोड कर दिया है TELEGRAM channel पर, वहाँ पर जाइए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाइए दोस्तों। यही है जो है टिप नंबर सेकंड है कि आप अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो है लगाइए या फिर सैम्पल पेपर देखिए RPVT के, ठीक है। ये है tip number second. Tip number third दोस्तों, टिप नंबर थर्ड बहुत बहुत जरूरी है, आप सभी ध्यान से सुनिए। टिप नंबर थर्ड में प्री एग्जामिनेशन प्रिपरेशन है ना, प्री एग्जामिनेशन प्रिपरेशन।
यानी कि एग्ज़ाम से पूर्व की गई तैयारी। अब जो है आप एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आप सभी को पता है कि आपको जिन जिन चीज़ों की भी एग्ज़ाम में ज़रूरत है, जो आपको ले जानी है अपने साथ में, उनको अच्छे से पूरी तरह से व्यवस्थित रख लें एक दिन पहले ही तो बहुत अच्छा रहेगा, ताकि आपको एग्ज़ाम वाले दिन बिल्कुल भी जो है परेशानी ना हो, बिल्कुल भी विलंब ना हो एग्ज़ाम वाले दिन। तो अपने जो जो भी आपको ड्रेस पहननी है तो वो अच्छे से रख लें अपनी, क्योंकि आप सभी को पता है ड्रेस कोड क्या फॉलो करना है, उसकी भी वीडियो मैंने बता दी थी, क्या डॉक्यूमेंट्स अपने साथ लेके जाने हैं, क्या डॉक्यूमेंट नहीं लेके जाने हैं। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, लिंक दे दूंगा मैं, या फिर ऊपर आई बटन पर भी देख सकते हैं, वहाँ पर भी लिंक दे दूंगा। तो ये जो है क्या ड्रेस फॉलो करनी है वो अपने तैयारी कर लीजिए। सैनिटाइज़र की बोतल अपने साथ ले जानी है, वाटर बोतल आप ले जा सकते हैं ट्रांसपेरेंट अगर ले जानी है, मास्क लेके जाना है, ग्लव्स, ठीक है, फ़ोटो आईडी जो अपने साथ लेके जानी है वो भी तैयार कीजिए, एडमिट कार्ड उसमें फ़ोटो जहाँ पर चिपकानी है फ़ोटो चिपका कर तैयार रखिए, जो प्रोफॉर्मा है उसे भर करके तैयार रखिए, अपने पेरेंट्स के सिग्नेचर करा के तैयार रखिए, पूरा अच्छे से भर लीजिए, ताकि आपको जो है बिल्कुल भी एग्ज़ाम वाले दिन पैनिक ना हो, बिल्कुल भी परेशानी ना हो, ठीक है, कोई भी स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। तो यही है टिप नंबर थ्री की आप जो है अपनी जो है जो भी आपको अपने साथ लेके जानी है पूरी से एग्ज़ाम से पहले ही पूरी तरह से तैयार करके रखें। तो टिप नंबर थर्ड जो है प्री एग्जामिनेशन प्रिपरेशन। अब आ जाते हैं टिप नंबर फोर। दोस्तों टिप नंबर फोर्थ की बात कर लेते हैं। तो टिप नंबर फोर्थ है कि आपको अब जो है संतुलित आहार लेना चाहिए, take light and healthy diet, है ना। आपको कोई भी जंक फूड ऐसा मत खाइए, तला भुना कुछ खा लिया कुछ, उससे क्या है कि आपकी अगर तबीयत खराब हो गई तो दोस्तों एग्ज़ाम में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो लाइट और हेल्दी डाइट लीजिए अच्छे से, है ना। यूँ नहीं है कि खाइए पिए मत, ठीक है, अच्छे से हेल्दी डाइट लीजिए, लाइट डाइट लीजिए, ज़्यादा कुछ मतलब हैवी मत खाइए, तेल का तला भुना मत खाइए, जंक फूड मत खाइए, ठीक है। तो tip number fourth is take light and healthy diet. Tip number five, tip number five में दोस्तों यही है कि आप जो है स्ट्रेस फ्री रहिए, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, सिलेक्शन होगा नहीं होगा, आप अपना बेस्ट देकर आइए दोस्तों, क्योंकि इस सब की चिंता मत कीजिए। आपका जो है अब जो है आपको ये फील होना चाहिए कि हाँ अब वो घड़ी आ गई है, एग्ज़ाम की घड़ी आ गई है जिसके लिए मैं इतने दिनों से तैयारी कर रहा था, तो अच्छा ही होगा, सब कुछ अच्छा ही होगा, ये सोचते हुए आप अच्छे से बिना स्ट्रेस लिए अच्छे से अपनी जो है नींद लीजिए एक रात पहले एग्ज़ाम से पहले, है ना। कई स्टूडेंट्स को सोचते हैं कि एक रात पहले पढ़ लेता हूँ फटाफट, बहुत रात को जगूंगा, रात भर जग करके वो पढ़ाई करते हैं। बिल्कुल भी ऐसा मत करना भूल कर भी दोस्तों, एग्ज़ाम से पहले अच्छी सी नींद लीजिए, प्यारी सी नींद लीजिए। आप ये सोचिए कि यार मेरा सिलेक्शन होगा अगले दिन, ठीक है ना, फोड़ के आऊँगा एग्ज़ाम, ये सोचते हुए अपना जो है अच्छे से सोइए और अगले दिन एग्ज़ाम देने जाइए। तो यही थी कुछ पांच टिप्स जो आपको फॉलो करने के लिए मैं सलाह देता हूँ। मैंने भी यही सलाह मैंने भी यही फॉलो की थी, ठीक है। तो दोस्तों अभी वीडियो में बस इतना ही, बिना ज़्यादा समय लिए आप अपनी जो है तैयारी कीजिए। All the very best again, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।